ये महानदी का जो 36 गड़ में बने हुए बैराज है सात्वे नंबर का बैराज है और इस बैराज में 66 गेट्स हैं हम 45 के बीच ओ बीच खड़े हैं एक तरफ हमें सूख ही हुई रेगिस्तान मरू भूमी दिखती है महानदी और दूसरी तरफ एक सुंदर सा समुद्र नीला पानी से भरा हुआ सब्ने यह जो नदी पर ड़ी के अधिकार को जीम कर फूर नदी यूक एक इन्सानी दर्जा है नदी एक इनसान की तरह अपना पानी का अधिकार चीब फिरन सको इस तरह से मरुस्थल में बदल दिया जाता है कि इसलिए ये कैना चाहूंगा कि हमें नदी का नदी को अधिकार देना चाहिए नदी भी एक इनसान की तरह है जैसे इनसान का अधिकार होता है वैसे ही नदी का अधिकार होता है हमारी सरकारों को उसके इस अधिकार के लिए विचार करके सहमती बना कर यह अधिकार देने का काम करना चाहिए